बेटा मैं यहाँ पर एक सर्कल का पार्ट ले रहा हूँ, ठीक है ना, उसका रेडियस है मान लीजिए आर, ये रहा आर रेडियस। अब सर्कल बनाता हूँ, यहाँ से प्रकार रख के अगर हम सर्कल कंप्लीट ना करते हुए बस यहाँ तक ही पहुँचे, यानी कि जिसको बोलते हैं हम कंप्लीट सर्कल नहीं हुआ तो इसको आर्क बोल देते हैं इस लेंथ को। ये हो गई हमारी आर्क, ठीक है। मैं अगर आर्क लेंथ ना बोलूं, सिर्फ आर्क बोलूं तो समझ जाइए लेंथ की ही बात कर रहा हूं, यानी कि यहाँ से यहाँ तक जो भी लेंथ होगी इस आर्क की, ठीक है। तो ये जो एंगल बनता है यही होता है हमारा थीटा, इसको हम थीटा बोल देते हैं। ये जो दो लाइंस दोनों रेडियस ही हैं, दोनों के बीच में जो एंगल बन रहा है उसको हम थीटा बोलते हैं। थीटा को कैसे डिफाइन किया जा सकता है? थीटा को डिफाइन किया जा सकता है रेशो के हिसाब से। किसकी रेशो? अगर आप किसी भी आर्क में आर्क की लेंथ को डिवाइड कर देंगे रेडियस से तो यही कहलाएगा हमारा थीटा एंगल। इसी तरह से एंगल डराइव किया जाता है। यानी कि अगर थीटा की बात करें, एंगल बात करें, तो क्या है वो? वो आर्क अपॉन रेडियस का रेशो है, बटा है। अब याद करिए हमने जो एग्जाम्पल्स किए थे, जो हमने प्रैक्टिकल किया था, हमने क्या किया, घर जाके पाँच सेंटीमीटर का मान लीजिए धागा लिया, ऐसे सर्कल मार लिया, और यहाँ भी जब पाँच सेंटीमीटर हो गए धागे से नाप लिया, एक पूरा चाप मारा था हमने, आगे तक जा रहा था, पर यहाँ तक हमारा पाँच सेंटीमीटर का धागा बिछ गया है ना, हमने पूरा ऊपर इसे लगा दिया। तो यहाँ आर्क लेंथ क्या हुई, फाइव सेंटीमीटर। यहाँ पर रेडियस क्या हुआ, फाइव सेंटीमीटर, राइट, दो बोथ आर सेम. तो यहाँ पर जब हम थीटा अगर कैलकुलेट करना चाहें, सो थीटा क्या होता है, सो थीटा होता है आर्क डिवाइडेड बाय रेडियस। ये याद होना चाहिए, it is just a ratio, एक बटा है आर्क एंड रेडियस की। तो चलिए क्या है arc length sir, पाँच centimetre. What is the radius sir, पाँच सेंटीमीटर। तो थीटा क्या आ गया सर, वन। यूनिट क्या होंगे sir, S I units are radian. ये एक डिग्री नहीं निकलेगा, है ना, वन रेडियन यानी कि कितना होता है डिग्री में, क्या वन रेडियन वन डिग्री के बराबर होता है? नहीं सर, ये होता है 57.3 डिग्री के लगभग। देखिए बड़ा एंगल है ये, है ना, एक डिग्री थोड़ी ना है, लगभग साठ के बराबर, साठ से तीन डिग्री कम अराउंड। तो इस तरह से ये जो थीटा का फॉर्मूला है आर्क बाय रेडियस, ये हमें याद होना चाहिए अच्छे से। तो रिवाइज कर लीजिए Video और इस फॉर्मूले को अब बिठा लेना है दिमाग में और कभी नहीं भूलना है। चलिए उसी तरह से सर अगर आप 10 सेंटीमीटर भी लेंगे तो ये लेंथ भी हो जाएगी 10 सेंटीमीटर। क्या थीटा चेंज हो जाएगा? देखिए पाँच बटा पाँच करें या दस बटा दस करें एक ही आएगा। 100 सेंटीमीटर का भी धागा ले लें तब भी रेडियस भी 100 का और वो आर्क भी 100 की, फिर कट कर 1 आ जाएगा। छोटा ले लें 2 तब भी कट के 1 ही आएगा। इसलिए जब भी सभी बच्चों ने डिफरेंट डिफरेंट धागों से किया तो उनकी अराउंड वैल्यू 60 डिग्री की आती है। जो एग्जैक्टली कितनी आनी चाहिए अगर हम अच्छे से करें एक्सपेरिमेंट तो it will come as 57.3 degrees. या इसी एंगल को हम क्या बोलते हैं, जब आर्क और रेडियस बराबर हो जाए तो हम उसे बोलते हैं 1 रेडियन। ठीक है, चलिए अब अगर हमें ये फॉर्मूला आता है तो हम बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें कर सकते हैं। देखो मैं यहाँ पर हाफ सर्कल ले रहा हूँ जिसे बोलते हैं सेमी सर्कल, जो डी आपका है। कितने डिग्रीज होते हैं यहाँ पे? 180। मैं बोलूँगा जरा रेडियंस में बात करना सर, पाई रेडियन। तो ये जो एंगल होता है ना यहाँ सेंटर से कितना होता है, पाई रेडियन, राइट। ये भी एक आर्क बना रहा है, यस सर। ये देखिए यहाँ से ये यहाँ से यहाँ तक आर्क ये बन रही है इसकी। कितनी लेंथ होगी इसकी, मान लीजिए पता नहीं हमें, हमने लिख दिया सिर्फ आर्क होगी सर कोई। अच्छा एंगल पता है सर, एंगल पता है पाई रेडियन है ना, सेमी सर्कल में पाई रेडियन बनता है। चलिए अच्छा मान लीजिए इसका रेडियस आर है, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। आप कोई बोले क्या आर को कैलकुलेट कर सकते हो? हाँ हमारे पास फॉर्मूला है, जो थीटा होता है वो आर्क बाय रेडियस होता है। थीटा रेडियस में होता है, यस मुझे पता है, वो तो पाई है, पाई रेडियन। आर्क पता नहीं, आर ही है ना, होगी कुछ आर। क्या आर्क की लेंथ निकाल सकते हैं? आर को दूसरी साइड ले जाइए, मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आर्क लेंथ बराबर हो जाएगी पाई इंटू आर. कुछ याद आ रहा है पाई आर से? अभी नहीं आएगा, सर्कल कंप्लीट होने दीजिए। अब हम क्या करेंगे, अच्छा ये लेंथ जो आर्क निकली ये कितनी निकली, पाई आर की, ठीक है। अगर इसी तरह से नीचे वाला पाई भी कंप्लीट कर दूं, इसी तरह से ये पूरा सर्कल कंप्लीट होता, और आपसे फिर मैं क्वेश्चन पूछता अच्छा ये कितनी लेंथ होगी, कलर दूसरा यूज़ करता हूँ, ये कितनी लेंथ होगी, तो आप बोलोगे सर एंगल कितना है, अरे यहाँ भी तो पाई ही है, नीचे वाला पाई भी होता है तो ऊपर वाला भी, हमने देखा था पिज़्ज़ा में दो पाई आते हैं, तो नीचे वाले पाई की बात करें, again pi radian, what will be this arc length, क्या दोबारा कैलकुलेट करने की ज़रूरत है? नहीं sir, it will also come pi r. Okay, now the question is what is the टोटल आर्क लेंथ कितनी है सर? ऊपर वाले का देखिए पाई आर है और नीचे वाले का भी पाई आर है, दोनों को ऐड कर रहे हैं तो टू पाई आर निकल रहा है। देखिए हमारा फार्मूला सिद्ध भी कर रहा है कि जो टोटल आर्क लेंथ होगी सर्कल की, जिसे हम एक बहुत अच्छा वर्ड देते हैं, क्या बोलते हैं इसे, सरकमफेरेंस, परिधि, सरकम, अरे स्पेलिंग गलत हो गए, सरकमफेरेंस ऑफ अ सर्कल कितनी होती है, टू पाई आर, यानी कि टू पाई को मल्टीप्लाई कर दीजिए आर से। ठीक है, इस तरह से हम सरकमफेरेंस निकाल सकते हैं। हमने formula arc by radius use किया, पाई आर ऊपर निकाल लिया, पाई आर नीचे, टोटल कितना निकला, टू पाई आर. तो this is this is how this formula helps. हम कुछ भी निकाल सकते हैं। अच्छा आर्क दिया हो, रेडियस निकाल सकते हैं, है ना। इस फॉर्मूले में कोई भी दो चीज़ें पता हो तो तीसरी चीज़ निकल सकती है। तो हमें प्रैक्टिस कर लेना है कि हमें कुछ भी पूछा जाए तो हमें पता हो। आर्क और रेडियस लेंथ्स होंगी, है ना, मीटर्स में ले लीजिए, सेंटीमीटर्स में ले लीजिए, और थीटा रेडियन में होगा हमेशा। यहाँ पर अगर डिग्रीज डाल दिए तो ये फॉर्मूला काम नहीं करेगा। Formula is only work when you put S I units values. इस तरह से सोच के हमें चलना है। अब देखिए, let us discuss about pi.
अब पाई में ऐसी क्या खास बात है, थोड़ा सा देख लेंगे, है ना। पाई को हम पाई रेडियन बोलेंगे। पाई की वैल्यू आपको याद होगी, ऐसे निकालते हैं, बाईस को सात से डिवाइड करते हैं, भाग करते हैं। अगर डिवाइड करते जाएं तो क्या आता है, थोड़ा चलो करके देख लेते हैं। ये रहा बाईस, आपका जो मेथड है उसी से कर रहा हूँ मैं, लॉन्ग डिवीज़न से। तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, एक रिमाइंडर आ जाएगा। अब सात इसको एक को विभाजित नहीं कर सकता तो डेसिमल लगा देंगे हम, जब डिवाइड नहीं होता तो डेसिमल लगा लेते हैं, जिससे हम यहाँ पर अब ज़ीरो लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा सेवन वन जा सेवन, टेन को तो कर सकता है ना सात, तो हो जाएगा। अब आ गया थ्री, अगेन हम इसको डिवाइड नहीं कर सकते तो अब ज़ीरो ज़ीरो ऑटोमेटिकली लगती जाएंगी क्योंकि डेसिमल लगा दिया है। तो ये हो जाएगा तीस, हो जाएगा सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, राइट। शायद अगले स्टेप में हो जाए, टू आया रिमाइंडर, राइट। यहाँ ट्वेंटी समझना है, डेसिमल के बाद ज़ीरो लगती जाएंगी तो थ्री से नहीं हो सकता, तो चलो टू से करते हैं, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, है ना।
आ जाएगा सिक्स, हो जाएगा सिक्सटी, है ना। इसी तरह से ये आगे चलता रहेगा। कब सॉल्व होगा ये? कभी नहीं। आज तक हम इसकी अंत वैल्यू, लास्ट वैल्यू कि ये फुल डिवाइड कब होगा नहीं निकाल सकते। ये स्पेशलिटी होती है, इसीलिए इसको देखिए यहाँ पर एक हमने स्पेशल एक नोटेशन तक दी हुई है, है ना, इरेशनल नंबर्स बोलते हैं। ये कभी भी सॉल्व होंगे ही नहीं, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकल सकती। तो क्या अब हम इसको यूज़ ही ना करें डेसिमल की वैल्यू को? नहीं, हम क्या करते हैं कि यहाँ पर अप्रॉक्सीमेट वैल्यू इसकी मानते हैं इतनी, three point one four, three point one four ये अप्रॉक्सीमेट वैल्यू है, याद रखिए, क्योंकि डिवीज़न होती जा रही है, टू के बाद भी हो जाएगा, एट से चले जाएगा, इस तरह से चलता जाएगा ये। बट हमने जब भी अगर कोई पाई की वैल्यू बोलता है तो बोलेंगे पाई रेडियंस होते हैं, डिग्रीज में एक सौ अस्सी डिग्री होता है, है ना। कोई बोले अच्छा बटा की फॉर्म में बाईस बटा सात रेडियन हो गया, अच्छा डेसिमल की फॉर्म में थ्री पॉइंट वन फोर हो गया। कोई पूछता है, होशियार बनता है कि अच्छा थ्री पॉइंट फोर ही होगा, नहीं नहीं, हमने वो अप्रॉक्सीमेशन ली हुई है, आगे की जो डेसिमल वैल्यूज़ हैं वो नहीं लिखी हैं। आगे चाहिए अनंत काल तक चलता रहता है, डिवाइड करते रहिए, कॉपियाँ भरते रहिए, इसका अंत नहीं होना, इसीलिए ये स्पेशल है, पाई बोलते हैं इसे, राइट। तो ये सब कुछ क्या हो रहा है, ये सारी वैल्यूज़ जो हैं ये रेडियंस में हैं, है ना, एक ही बात है, यानी कि पाई रेडियन या बाईस बटा सात रेडियन एक ही बात है, थ्री पॉइंट वन फोर रेडियन एक ही बात है, अप्रॉक्सीमेट है, पर हम मानेंगे कि चलो थ्री पॉइंट वन फोर रेडियन जो होता है वो पाई के बराबर होता है, राइट। और ये कितने के बराबर होगा, पाई रेडियन कितने के बराबर होता है, वन एटी डिग्री। तो ये याद है हमें, है ना, लास्ट वीडियो में किया था, पाई कितने के बराबर होता है, एक सौ अस्सी डिग्री के, यानी कि तीन पॉइंट एक चार रेडियन अगर आप डेसिमल में पूछें, बाई बटा बाईस बटा सात रेडियन अगर आप बटा में पूछें, और अगर नोटेशन में पूछेंगे तो हम उसे पाई बोलेंगे, जिससे कि बार बार जो बटा लिखना थ्री पॉइंट वन फोर बार बार लिखना लिखना पड़े, एक स्पेशल इसको नोटेशन ही दे दिया गया है पाई, राइट। अब देखते हैं थोड़ा सा इसके साथ थोड़ा सा खेल लेते हैं। देखिए हमने एक डी ली और यहाँ से यहाँ तक एक आर्क बना लिया, सर्कल ही बनता है डी का, है ना। और हमें पता है ये कितना एंगल होता है, एक सौ अस्सी डिग्री। रेडियन में बताइए, पाई रेडियन, पाई रेडियन को डेसिमल में बताइए सर, थ्री पॉइंट वन फोर रेडियन, है ना। This is same as pi, है ना, दिस इज सेम एज बाईस बटा सात, उसी को सॉल्व करके ही तो थ्री पॉइंट वन फोर रेडियन निकला है, तो ये एक ही बात है। तो चलिए इस वैल्यू पे फोकस करते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि हमें वन रेडियन का अंदाज़ा है। वन रेडियन कब होता है सर, जब रेडियस आर्क के इक्वल हो जाए, है ना। तो आप पाएंगे जैसे हमने जो घर में एक्सपेरिमेंट किया था, अगर ये रस्सी यहाँ पर लगा दें, है ना, धागा मान लीजिए पाँच सेंटीमीटर का है, और फिर इसको आर्क मार लें, यहाँ पर ऐसे सर्कल सा बना लें, सेमी सर्कल ही मारिएगा, और यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो ये कितना हो गया है अभी तक सर, अभी तक तो वन रेडियन हुआ, है ना, जब आर्क और लेंथ बराबर हो जाते हैं वन रेडियन। अच्छा टू कहाँ तक होगा? यहाँ तक, दस इसका डबल हो जाएगा, है ना, थोड़ा अप्रॉक्सीमेशन मैं रफ ही बना रहा हूँ। तो अगर टोटल बोलें आप, ये यहाँ तक टू रेडियन हो गया। What about three radian sir? यहाँ तक, हाँ पूरा कवर नहीं होता, ये आ जाएगा पाँच सेंटीमीटर। आप एक बार कर लेंगे तो दिमाग में बैठ जाएगा, राइट। तो ये क्या हो गया, यहाँ से ये जो मेरा तीसरी बार जो स्ट्रिंग ख़त्म हुआ, पहला किया वन रेडियन, फिर धागा रखा टू रेडियन, फिर रखा तीन रेडियन, ये हो गया थ्री रेडियन। बट क्या थ्री रेडियन बराबर होता है पाई के? नहीं, थोड़ा सा गैप बच जाता है। ये गैप कितना होगा बता सकते हैं? This will be are point one four. आगे चलता जाएगा देखिए, बट अप्रॉक्सीमेट पॉइंट वन फोर के बराबर होगा। और ये जो तीन है ये इस तरह से आ जाएगा, ठीक, तीन पूरा पूरा, और जो ये बच गया है ना छोटा सा gap, this is our point one four. इसीलिए थ्री पॉइंट वन फोर रेडियन हो ना तभी एक सौ अस्सी डिग्री होगा, नहीं तो उससे कम ही होगा, थोड़ा सा गैप रह जाएगा। अगर मैं सिर्फ तीन रेडियन बोलूं, तीन रेडियन एक सौ अस्सी के बराबर नहीं होता सर, थ्री पॉइंट वन फोर रेडियन जो होता है वो एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर है। और आप ये घर पे कर सकते हैं खुद से, आप देखेंगे ये गैप रहेगा ही, चाहे पाँच सेंटीमीटर के लीजिए, धागे की कोई भी लंबाई ले लीजिए, बस आर्क अच्छे से मारी होगी, सेमी सर्कल बनाया होगा, तीन बार उसको लेटाइए, पहले यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ, पाएंगे हमेशा ही गैप बच जाएगा। This will happen always. ऐसा नहीं कि ल-, छोटा कर लिया रस्सी को, बड़ा कर लिया तो कुछ अलग-अलग रिजल्ट मिलेंगे, you will get the same results. तो पाई से घबराना नहीं है। नाउ वी नो बटे में क्या वैल्यू होती है, डेसिमल में क्या होती है, पाई की नोटेशन क्या होती है, पाई डिग्रीज में कितना होता है। तो ये नॉलेज हमारे को होनी चाहिए।